हेलो एवरीवन, Bundelkhand Sisters में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे से होंगे। और आज एक बार फिर से मैं आ गई हूँ एक और Viral Recipe लेके। लास्ट जो मैंने Viral Recipe का वीडियो अपलोड किया था, आप सभी ने उसको बहुत ज़्यादा पसंद किया है। तो आइए आज एक और रेसिपी बना लेते हैं वायरल, जिसको बोलते हैं cucumberboat या trafficjamcucumber। तो ये खीरा का स्नैक्स है जो आजकल बहुत ज़्यादा छाया हुआ है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो यहाँ लेना है हमें एक मीडियम साइज़ का टमाटर और प्याज, उस सबको हमें महीन महीन काट लेना है। फिर हरा धनिया, हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप जितना भी तीखा पसंद करते हैं। अनार ले रही हूँ मैं, आप कोई भी एक फ्रूट्स ले सकते हैं अपने मनपसंद, एक से ज़्यादा भी ले सकते हैं। और नींबू।
तो एक खीरा मैं ले रही हूँ, आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। और फिर इसको अच्छे से वीडियो में दिखाए गए तरीके से हमको साफ़ कर लेना है। तो पहले आप नाइफ़ से इसको एक साइड से कट करिए और फिर उस पर छेद छेद कर दीजिए नाइफ़ की मदद से, और फिर इसको रब करिए। और फिर इस तरीके से रब करने के बाद फिर जब इसकी कड़वाहट निकल जाए तो फिर इसको थोड़ा सा और कट करिए। अब इसको धोइए और फिर इसको छील लीजिए। तो अब जो भी चीज़ें हमने कट करके रखी हैं या जो भी फ्रूट्स लिए हैं उन उन सभी को हम एक बड़े बर्तन में ऐड कर देंगे और फिर इसमें हम कुछ मसालों को ऐड करेंगे।
तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ रोस्टेड जीरा पाउडर, काली मिर्च का पाउडर और फिर चाट मसाला पाउडर और काला नमक। आप चाहें तो सफ़ेद नमक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर इसमें ऐड करना है ढेर सारा नींबू का रस, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो ये सारे मसाले, ज़ीरा पाउडर है, काला नम, काली मिर्च का पाउडर, ये सब मैं घर में ही बना के रख लेती।
और आप इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब ले लीजिए खीरा को, जिसको हमें दो पार्ट में कट कर लेना है बीच से नाइफ़ की मदद से। और फिर इसके जो बीच का पल्प है, गूदा है, उसको भी हमें इस स्टफिंग में ऐड कर देना है। और अगर आप चाहें तो इसको हटा भी सकते हैं या फिर ऐड भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसको स्पून की मदद से ऐड कर लीजिए। और आप इन सभी चीज़ों को अच्छ-,
सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
अब ले लीजिए खीरे को, और जिस तरीके से इसका नाम है ट्रैफिक Cucumber या cucumberboat, तो उसी तरीके से हमें इसमें बहुत सारा अपना जो भी हमने स्टफिंग बनाई है, एक तरीके से जो सालसा रेडी किया उसको भर देना है, एकदम traffic jam कर देना है। तो अच्छे से इसको भरिए, जितना ज़्यादा हम भरेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। और नींबू का रस डालने में बिल्कुल कंजूसी मत करिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो इस तरीके से तो बहुत अच्छे से भर दीजिए। और लीजिए, ये हमारी cucumberboat बिल्कुल रेडी हो गई है सवारी करने के लिए। तो चलिए जल्दी से खाइए और इसका एंजॉय करिए घर बैठे-बैठे cucumberboat की। तो फिर अभी है ये अधूरा, इसको गार्निश कर लेते हैं हम आलू भुजिया के साथ, या आप अपने भी पसंद की कोई भी नमकीन इसमें ऐड करिए और एंजॉय करिए। और वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा।